तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है the word formation process. और मज़े की बात यह है कि मैंने इस लेक्चर को बनाया है the study of language by George Yule six edition की हेल्प से, ताकि आपको जो भी इन्फॉर्मेशन मिले वो करेक्ट हो। तो इस लेक्चर में हम इन सब टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। और अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है what is morphology and types of morpheme का, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए ताकि आपको इस लेक्चर को समझने में ज़्यादा हेल्प मिले। तो सबसे पहले हम समझते हैं what is word formation. Word formation is a process of forming words in a language और creation of new words in a language. Word formation एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हमें समझ में आता है कि लैंग्वेज के अंदर वर्ड्स कैसे बनते हैं या लैंग्वेज के अंदर नए वर्ड्स कैसे आते हैं। और Word formation का सिंपल मतलब यही है कि लफ्ज़ों का बनना, ठीक है। तो इसके काफ़ी सारे टाइप्स होते हैं जो हम इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला हमारा टाइप है borrowing. Borrowing is a taking over of words from other languages. Borrowing एक ऐसा Word formation है जिसमें लैंग्वेज किसी और लैंग्वेज से वर्ड लेकर खुद यूज़ करती है और उसको वापस नहीं देती। और इंग्लिश के अंदर काफ़ी सारे वर्ड्स ऐसे हैं जो डिफरेंट लैंग्वेजेस से लिए गए हैं, वो उसके अपने नहीं हैं। For example yogurt Turkish language का वर्ड है, पियानो इटालियन लैंग्वेज का वर्ड है, सोफ़ा अरबिक लैंग्वेज का वर्ड है, डोप डच का है, ज्वेल फ्रेंच का है, लाइलैक पर्शियन का है, जेब्रा बंटू लैंग्वेज का है, टाइकोन जापानीज़ लैंग्वेज का है, इसका नॉर्वेजियन लैंग्वेज का है। तो इसी तरह इंग्लिश के अंदर हमारे पास काफ़ी सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो उसके अपने नहीं हैं, कहीं और से लिए गए होते हैं। तो सेकंड हमारा टाइप है Loan translation, जिसको हम Calque भी बोलते हैं। ए, ये भी एक ऐसा Borrowing का टाइप है। A direct translation of elements of a word into the borrowing language, और a word or phrase taken from another language but translated either in part or whole. अब Loan translation क्या है कि किसी लैंग्वेज के अंदर कोई वर्ड होता है, उसको उसकी मीनिंग को देखकर कोई और लैंग्वेज ट्रांसलेट करके अपनी लैंग्वेज के अंदर वो यूज़ करती है। जिस तरह Borrowing में एग्जैक्टली उस वर्ड को लिया जाता है और उसको यूज़ किया जाता है, लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं है। इसके अंदर ट्रांसलेशन होती है फिर उसके बाद वो यूज़ होता है। फॉर एग्जांपल ग्रेटी क्रेल एक फ्रेंच लैंग्वेज का वर्ड है जिसकी मीनिंग है literal scrape sky. Then Dutch language का वर्ड है वोल्कन स्क्रेपर, जिसकी लिटरल मीनिंग निकलती है क्लाउड स्क्रैचर।
Then वोल्कन स्क्रेजर जर्मन लैंग्वेज का वर्ड है जिसकी लिटरल ट्रांसलेशन निकलती है क्लाउड स्क्रेपर। तो इन सब वर्ड्स को जो फ्रेंच, डच और जर्मन लैंग्वेज के थे उसको देखकर इंग्लिश ने क्या किया, अपनी लैंग्वेज के थ्रू ट्रांसलेट किया उन वर्ड्स को और उसने एक वर्ड बनाया स्काई स्क्रेपर, जिसकी मीनिंग निकलती है कोई एक बड़ी बिल्डिंग या टावर। ठीक है। Then we have compounding. Compounding is a joining of two or more separate words to produce a single form. Compounding के मीनिंग यही है कि दो सिंपल वर्ड जब मिक्स होकर कंपाउंड बनते हैं तो उस प्रोसेस को हम कंपाउंड बोलते हैं। फॉर एग्जांपल बुक और केस दोनों अलग वर्ड हैं, बुक केस बन गया एक वर्ड। टेक्स्ट और बुक दोनों अलग वर्ड हैं, टेक्स्ट बुक बन गया। वॉलपेपर भी अलग अलग वर्ड हैं, उसको हमने एक कर दिया है। तो इसी तरह से काफ़ी सारे और भी वर्ड्स हैं, जैसे फिंगरप्रिंट है और गुड लुकिंग है, लो पेड है, फास्ट फूड है, फुल टाइम है। ठीक है, तो ये सब हमारे Compounding के टाइप्स हैं। तो इसमें Compounding जो होती है जर्मन और इंग्लिश के अंदर मोस्टली कॉमन होती है, लेकिन फ्रेंच और स्पेनिश लैंग्वेज के अंदर बहुत कम होती है। Then we have blending. Blending is the combination of two separate words by taking the beginning of one word with the end of the other word. Blending में क्या होता है कि दो वर्ड्स होते हैं, एक वर्ड का फर्स्ट वाला पार्ट और दूसरे वर्ड का लास्ट वाला पार्ट, दोनों आपस में मिलाकर एक दूसरा वर्ड बन जाता है। फॉर एग्जांपल स्मोक और फॉग है, उसको मिल मिलाकर स्मोक कर दिया है। ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज को ऑक्सब्रिज कर दिया है। ब्रेकफास्ट और लंच को मिलाकर ब्रंच कर दिया। बाइनरी और डिजिट को बिट, टेलीविज़न एंड ब्रॉडकास्ट को टेलीकास्ट, मोटर और होटल को मोटल। ठीक है, तो देखिए आप ये स्मोक क्या है, वैसे तो फॉग और स्मोक का बना हुआ है लेकिन दिखने में एक ही है। जिस तरह से पानी के अंदर हम शरबत मिलाते हैं तो दिखने में एक ही चीज़ आती है, तो इसी तरह Blending में क्या होता है कि दो वर्ड्स मिलते हैं आपस में और वो एक ही दिखता है। Then we have clipping. Clipping is the word formation process which consist in the reduction of words to one of its part. तो ये एक डेफिनेशन जो कि मर्चेंट ने दी गई है। It is the truncation और शॉर्टनिंग ऑफ वर्ड्स। मतलब क्या होता है कि इसके अंदर एक बड़े वर्ड को छोटा वर्ड बना दिया जाता है। फॉर एग्जांपल एडवर्टाइजमेंट है, उसको एड के थ्रू हम यूज़ करते हैं। फेनेटिक है, उसको फैन कर देते हैं। इन्फ्लुएंजा है, उसको हम फ्लू पढ़ते हैं, ये भी रिड्यूस हो गया, शॉर्ट हो गया। लेबोरेटरी है, इसको भी लेब कर दिया। और इसके साथ दूसरे भी एग्जाम्पल हैं, exam, gym, chem, bio, prof, math, bra, plane and porn are also example of clipping. और आप इसके फुल फॉर्म्स भी आप मुझे comment box में बताइए ताकि मुझे पता चले आपको क्या समझ में आ रहा है।
Then we have hypocorism. Hypocorism is a particular type of reduction favored in Australian and British English. In this process, a longer word is reduced to a single syllable, then Y or I is added to the end. Hypocorism में क्या होता है कि एक लॉन्गर वर्ड को शॉर्ट कर दिया जाता है सिंगल सिलेबल में। सिंगल सिलेबल मतलब सिलेबल क्या है, एक स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ प्रोनाउंसिएशन है, तो उसको सिंगल सिलेबल में हम कन्वर्ट करके रिड्यूस करके फिर लास्ट में या तो आई या तो वाई यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल मूविंग पिक्चर है, उसके अंदर हमने इसको मूवी कर दिया। टेलीविज़न है, टेली कर दिया। ब्रेकफास्ट को ब्रेकी कर दिया। बारबेक्यू को बारबी कर दिया। हैंडकचीफ को हैंकी कर दिया। बुक मेकर को बुकी कर दिया। तो आपके साथ और भी एग्जाम्पल होंगे इसके, लेकिन आपको यह पता चल गया कि इसको हम हाइपोकोरेसिज्म बोलते हैं। So now we have back formation. Back formation is a very specialized type of reduction process through which a noun is reduced to form a verb. Back formation में क्या होता है कि एक नाउन को रिड्यूस करके एज ए वर्ब यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल टेलीविज़न एक नाउन है, उसको बना दिया गया वर्ब टेलीवाइज। डोनेशन नाउन है, डोनेट कर दिया उसको as a verb. Automation noun है, उसको ऑटोमेट कर दिया। मिक्सचर नाउन है, उसको भी वर्ब कर दिया मिक्स। बुलडोज़र है, उसको भी बुलडोज़ कर दिया। तो इसी तरह आपके पास और भी एग्जाम्पल हैं जो आपको एग्जाम में या कहीं आपको समझने में हेल्प करेंगे। Now we have conversion. In this process we take a noun word and use it as a verb without any reduction. अभी देखो Conversion और Back formation के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस है। Back formation में क्या होता है कि रिडक्शन होती है, नाउन को वर्ब दिया बना दिया जाता है, लेकिन Conversion में कोई रिडक्शन नहीं होती। फॉर एग्जांपल चेयर एक नाउन है, उसको हम वर्ब की तरह यूज़ कर सकते हैं। डस्ट भी एक नाउन है, वाटर भी एक नाउन है। देखते हैं कैसे। Someone has to chair the meeting. To chair यहाँ पे एक वर्ब है। Did you dust the living room, यहाँ पर डस्ट का मतलब है सफाई करना। Please water my plants, plants को पानी देना, मतलब वाटर की यहाँ पे मीनिंग है पानी देना। और इसके अंदर एक मज़े की बात यह है कि the conversion can also involve verb becoming nouns. और इसमें क्या होता है कि जो वर्ब होते हैं ना वो भी नाउन बन सकते हैं, उसके एज ए नाउन यूज़ कर सकते हैं। For example to cheat, to doubt, ये दोनों वर्ब हैं, लेकिन यहाँ पर नाउन भी हो सकते हैं। He is a cheat, we had some doubts, तो ये दोनों वर्ब भी हैं और नाउन भी हैं, तो इसको हम कहते हैं conversion. So let's learn coinage. Coinage is a word formation process in which a new word is created either deliberately or accidentally. Coinage में क्या होता है कि कुछ नए वर्ड्स आ जाते हैं जो कि उसका कोई एक पर्टिकुलर प्रोसेस नहीं होता। For example Google, WhatsApp, Skype, nylon, aspirin, Vaseline, zipper, granola, Kleenex, Teflon and Xerox, ये सारे हमारे एग्जाम्पल हैं Coinage के।
The typical source of coinage are trade names for commercial products that become general term. ठीक है, तो ऐसे ही काफ़ी सारे मार्केट में वर्ड्स आते हैं जो कोई ऐसा प्रोसेस नहीं होता पर्टिकुलर और वो एक एज ए वर्ड बन जाते हैं लैंग्वेज के अंदर। तो अब हम समझते हैं acronyms. A forming of new words from the initial letters of a set of other words. इसमें क्या होता है कि कुछ हमारे पास ऑब्जेक्ट होते हैं जिनको एक वर्ड से नहीं पुकारा जाता और वो थोड़े से लॉन्ग बन जाते हैं, तो उसको हम क्या करते हैं कि उन वर्ड्स के इनिशियल लेटर्स को उठाकर एक वर्ड बनाते हैं। For example, C D is a full word of compact disc, C compact, D for disc. A T M, A T M stands for automated teller machine. Laser, laser is also acronym light amplification by stimulated emission of radiation. Radar, radio detecting and ranging. और इसके कुछ और एग्जांपल्स भी हैं एक्रोनिम के, जैसा कि NATO, NASA, UNESCO, scuba, SIM, zip etcetera. ठीक है, लेकिन इसके साथ और भी कुछ ऐसे वर्ड हैं जिनके साथ हम गलती करते हैं, जैसा कि डॉक्टर, मिस्टर, मिसेस, ये सब हमारे Acronyms नहीं हैं, ये एब्रीविएशन कहलाते हैं। देन वी हैव डेरिवेशन, जिसको हम Affixation भी कहते हैं। तो ये हमारा सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक है Word formation का। The most common word formation process through which new words are produced by using affixes. और हमारे पास तीन अफिक्सेस होते हैं, प्रीफिक्सेस, सफिक्सेस एंड इनफिक्सेस। तो सबसे पहले हमारा है प्रीफिक्सेस। प्रीफिक्सेस कौन से होते हैं? जो वर्ड के बिफोर फर्स्ट में लगते हैं, जैसा कि अन, इम, मिस, डिस, प्री, ये सब हमारे प्रीफिक्सेस हैं। तो इस प्रोसेस में क्या होता है कि जब भी वर्ड के साथ प्रीफिक्स ऐड होते हैं तो हम उस प्रोसेस को प्रीफिक्सेशन कहते हैं। हैप्पी को अनहैप्पी कर देते हैं, possible impossible, lead mislead, respect disrespect, जज प्रीजज। तो इस प्रोसेस को हम प्रीफिक्सेशन तभी कहते हैं क्योंकि इसके साथ प्रीफिक्स लगे हैं। So now we have suffixation. Suffixation क्या होता है कि जब वर्ड्स के साथ सफिक्सेस ऐड होते हैं तो उस प्रोसेस को हम सफिक्सेशन कहते हैं। तो हमारे पास सफिक्सेस कौन से हैं? नेस, इश, इज़म, लेस, फुल, जो हमारे लास्ट में लगते हैं। फॉर एग्जांपल हैप्पी वर्ड को हैप्पीनेस करते हैं, बॉय को बॉयश करते हैं, ऑर्गन को ऑर्गेनिज्म करते हैं, केयर को केयरलेस करते हैं, होप को होपफुल करते हैं। तो इस प्रोसेस को हम सफिक्सेशन कहते हैं। Now we have infixation. Infixation is a process of adding an affix within the word is known as infixation. जब वर्ड के अंदर इनफिक्स लगता है तो उस प्रोसेस को हम इनफिक्सेशन कहते हैं।
इनफिक्स क्या होते हैं? एक ऐसे बाउंड Morpheme जो वर्ड के बीच में लग जाएं। However it is not normally used in English language but it occurs in some other languages. ये इंग्लिश के अंदर मोस्टली नहीं होता, लेकिन कुछ और लैंग्वेजेस हैं जिसके अंदर ये होता है। देखो फॉर एग्जांपल हमारे पास एक लैंग्वेज है नॉर्थन साइड की, लॉस एंड विटनेम। तो इस लैंग्वेज में क्या होता है कि जब वर्ब्स को कन्वर्ट किया जाता है नाउन में तो उसके साथ एक इनफिक्स लगता है एम, ठीक है। फॉर एग्जांपल वर्ब है सी, जिसकी मीनिंग निकलती है टू ड्रिल। वर्ब है टो, तो उसकी मीनिंग निकलती है to chisel. Then hip, to eat with a spoon, ठीक है। होम, टू टाई, ठीक है। तो ये हमारे सब वर्ब्स थे। तो अब जब नाउन बन गए तो सी को सिमी कर दिया, टो को टिमो कर दिया, हिप को हिमिप कर दिया और होम को हमूम कर दिया। तो इसकी जो मीनिंग्स हैं वो आप देखें, a drill, a chisel, a spoon, a thing with which to tie. तो ये सब हमारे एग्जाम्पल हैं नॉर्थन की एक लैंग्वेज है उसके। तो हमने जो तीनों टाइप्स पढ़े वो सारे डेरिवेशन के थे या Affixation के थे। तो हमारा लास्ट टाइप है reduplication. Reduplication is forming new words by doubling a free morpheme either entirely or partially. Reduplication एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें या तो इंटायरली या तो पार्शली वर्ड्स को डबल किया जाता है, और ये भी इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर कॉमन नहीं होता, ठीक है। तो इसके दो टाइप्स होते हैं, एक टोटल Reduplication और दूसरा पार्शियल Reduplication. तो इंडोनेशियन लैंग्वेज के अंदर क्या होता है, जब वो किसी सिंगुलर को प्लूरल बनाते हैं तो इंग्लिश की तरह एस या ई एस नहीं लगाते, वो क्या करते हैं कि सेम वर्ड को डबल कर देते हैं। फॉर एग्जांपल रूमा, जिसका मतलब है हाउस, तो प्लूरल बनाकर वो उसको रूमा रूमा कर देते हैं। इबू का मतलब है मदर, उसको प्लूरल बनाकर इबू इबू कर देते हैं। लालात मीन्स फ्लाई, उसका प्लूरल बना दिया लालात लालात फ्लाइज, ठीक है। तो इसी तरह ये हमारी थी टोटल Reduplication, ठीक है, जिसके अंदर कम्प्लीटली वर्ड्स को डबल किया जा रहा था। So now we have partial reduplication. ये हिंदी और उर्दू लैंग्वेज के अंदर कॉमन होता है। जैसे हम बोलते हैं ना खाना वाना, जाना वाना, आलू वालू, ऐसा वैसा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि Reduplication हो रही है लेकिन पार्शियल हो रही है, कम्प्लीटली वर्ड्स को डबल नहीं किया जा रहा, ठीक है। So thank you so much for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।